दोस्तों, आज Russia की तरफ से एक फैसला ऐसा लिया गया है जिसकी वजह से भारत की तो मौज आने वाली है, लेकिन Russia के इस कदम की वजह से तुर्की और चाइना को एक बड़ा झटका लगने वाला है। इस वक्त ये दोनों ही देश इस सोच में पड़े हुए हैं कि Russia भारत के लिए इस कदम को चल कैसे सकता है। आप सब ये बात जानते हो कि 15 अक्टूबर 2016 को भारत और Russia के बीच पांच regiment S four hundred defence system की डील साइन हुई थी। उस समय हमको इस डील की कीमत पांच दशमलव तिरालीस बिलियन डॉलर पड़ी थी, यानी कि हमको एक S four hundred defence system की कीमत उस समय नौ हजार करोड़ रुपए के आसपास पड़ी थी। अभी तक Russia इन पांच regiment S four hundred defence system से हमको केवल तीन ही रेजिमेंट एस फोर हंड्रेड की डिलीवर कर पाया है और इन तीनों ही S four hundred defence system की रेजिमेंट को हमारी सेना में भी शामिल कर लिया गया है। और इस वक्त हमने S four hundred defence system को चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर के पास में तैनात कर रखा है। और इस समय जो हमारी दो S four hundred defence system की रेजिमेंट Russia के पास बची हुई हैं, इन रेजिमेंट को लेकर पहले Russia का ये बोलना था कि हम भारत को 2024 तक ही सभी S four hundred defence system की डिलीवरी कर देंगे, लेकिन अब से कुछ ही समय पहले Russia की तरफ से बताया गया था कि हम 2026 से पहले भारत को बचे हुई दो regiment S four hundred defence system की डिलीवरी नहीं कर पाएंगे। हम भारत को इन बची हुई दो S four hundred defence system की रेजिमेंट की डिलीवरी 2026 तक कर पाएंगे। यानी इस डील के साइन होने के 10 सालों बाद भी हमको पूरे पांच regiment S four hundred defence system की डिलीवरी नहीं हो पाई है। और अगर हम आज भी S five hundred defence system को Russia से खरीदते हैं तो ये डिफेंस सिस्टम हमको 2034 तक ही मिल पाएगा। हथियारों की डिलीवरी को देखा जाए तो Russia का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही ज्यादा खराब है। आप किसी भी हथियार की डिलीवरी को उठाकर देख लीजिए, Russia की तरफ से हमेशा ही हथियारों की डिलीवरी लेट की जाती है। लेकिन आज Russia की तरफ से एक अच्छा कदम भी चला गया है और वो कदम यह है कि अब जल्द से जल्द Russia भारत के अंदर S four hundred defence system की एक मेंटेनेंस फैसिलिटी को लगाना चाहता है। और ऐसा पहली बार होने जा रहा है जब Russia किसी दूसरे देश के अंदर S four hundred defence system की मेंटेनेंस फैसिलिटी को लगा रहा हो। S four hundred defence system की भारत के अंदर फैसिलिटी लग जाने के बाद हम अपने S four hundred defence system का मेंटेनेंस भारत के अंदर ही कर सकेंगे। और बताया यह भी जा रहा है कि इस डील के साइन हो जाने के कुछ ही समय बाद हमको यह भी डेफिनेटली देखने को मिल सकता है कि Russia S four hundred defence system के कुछ स्पेयर पार्ट को भी भारत के अंदर ही बनाना शुरू कर दे। फिलहाल इस डील को लेकर भारत और Russia के बीच बातचीत लगभग फाइनल स्टेज में पहुंच चुकी है। कभी भी इस डील को साइन किया जा सकता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या Russia ने S four hundred defence system की मेंटेनेंस फैसिलिटी भारत के अंदर लगाकर सही किया, हाँ या फिर ना।
इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.